अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखेंगे कि क्लास में Mimes जब हम इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो उसका थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है कि उसको हम एंड अप करें राइटिंग में और शेयरिंग में, कि बच्चे अपनी Mimes को कहानियों में चेंज कर लें और फिर उसको शेयर करें। सो हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि टीचर अब अपनी थर्ड स्टेज में स्टूडेंट के साथ क्या करता है। आज जो बच्चे माइम कर चुके हैं वो उन्हें कहता है कि जनाब आप उसके ऊपर अपनी स्टोरीज़ को आप राइट अप करें जो आपने एक्ट अपॉन की है। आम, बच्चे उसके बाद ग्रुप में बैठ सकते हैं और वन टू वन बैठ सकता है वो टीचर बच्चों के साथ और उनको हेल्प आउट करता है स्टोरीज़ लिखवाने के लिए। जब बच्चे अपनी स्टोरीज़ लिख लेते हैं तो उसके बाद कोई भी जो आपके दो ग्रुप हैं, जो पहले ऑडियंस था और बाद में वो ख़ुद प्रेजेंटर बन गए या एक्टर्स बन गए, उन दोनों ग्रुप में से एक एक बच्चे को लेते हैं और उन्हें कहते हैं कि जनाब आप वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड के ऊपर अपनी कहानी को लिखें। जब बच्चे कहानी को लिख रहे होते हैं तो teacher in the meanwhile ना सिर्फ उन्हें कॉम्प्लीमेंट करता है, उन्हें सपोर्ट करता है कि वो कैसे वर्ड्स चूज़ करें और बाकी बच्चों को भी हेल्प आउट कर रहा होता है इन बिटवीन द सिनेरियो. जो हमारा काम है एज अ टीचर वो ये है कि हमने कंसंट्रेट करना है सब्जेक्ट के ऊपर, ना कि टेक्निकलिटीज़ के ऊपर कि कितनी अच्छी तरीके से लिखा गया। ये देखना है कि थीम कैसा है और बच्चे उसको कैसे अप्रोच लेके चल रहे हैं। आप बच्चों को लिखने के लिए टाइम दे सकते हैं कि वो जो भी पैंटोमाइम उन्होंने किया है या एक्ट किया है, जब उसे वो कहानी में रिटर्न में लिख रहे हैं तो आप उनको बीस से तीस मिनट दें, डिपेंडिंग अपॉन कि उनकी एज क्या है और राइटिंग स्किल्स क्या है। जब बच्चे अपनी कहानियाँ लिख लें तो इट इज़ गुड कि आप बच्चों को कहें कि आप अपनी कहानियाँ ऑडियंस के सामने शेयर करें। उसकी सबसे अच्छी टेक्निक ये है कि आप ब्लैक बोर्ड के ऊपर या वाइट बोर्ड के ऊपर उनकी कहानियों को पेस्ट कर सकते हैं, बच्चों को बुला सकते हैं, वो अपनी कहानियाँ बावाज़ बुलंद सुना सकते हैं या बता सकते हैं कि कहानी उन्होंने अब जो परफॉर्म की थी पैंटोमाइम में वो क्या थी, उसका बैकग्राउंड क्या था या उसमें यूनिक पार्ट क्या था। आप फिर आप स्टूडेंट को कह सकते हैं कहानी सुनने के बाद कि वो उस स्टूडेंट को फीडबैक दें, क्रिटिकल फीडबैक भी दें, लेकिन सबसे पहले पॉजिटिव फीडबैक का आना ज़रूरी है। आ, उसके बाद टीचर खुद चूज़ कर सकता है जो बच्चे कहानियाँ लाएँ उनमें से दो तीन जो उसको बेहतरीन लग रही हैं कि वो सामने आए और वो कॉम्पोजिशन वो बच्चे बाबा से बुलंद पढ़ के दूसरे बच्चों को सुनाएं। इस फाइनल एक्टिविटी के अंदर आप सारे बच्चों के लिए ज़रूरी है कि वो जो आ, अपना पैंटोमाइम एक्ट कर चुके हैं आ, और उस पर कहानी लिख चुके हैं, वो अपनी कहानी बाकी क्लास को ज़रूर ज़रूर सुनाएं। तो what as a teacher you need to do is you need to give a chance to each and every child. So it's a long procession, it's a long session for you and for your student, जिसमें वो इसको wind up करेंगे माइम को। आ, इस परफॉर्मेंस के अंदर आप स्टूडेंट को कह सकते हैं कि वो अपना काम सामने लेकर आएँ, या दूसरे स्टूडेंट को कह सकते हैं कि वो आ, अपने फ्रेंड्स का काम बावाज़ बुलंद पढ़ें, उसके बाद उसके ऊपर फीडबैक दें। और जब स्टूडेंट दूसरों का काम सुनते हैं और पढ़ते हैं तो डेफिनेटली उनको आइडियाज़ भी आते हैं।
उनको राइटिंग स्टाइल्स के बारे में भी पता चलता है, उनको दूसरे की क्रिएटिविटी के बारे में भी पता चलता है। और आपको तो पता ही है कि लर्निंग इटसेल्फ एक सोशल एक्सपीरियंस है and that is a good way कि जिसके थ्रू बच्चे आपस में कोलैबोरेट कर सकें। सो so, जब बच्चों को पता होता है कि हमने फ्रंट में आके जो कुछ हमने माइम किया है उसको कहानी में लिखना है और कहानी में लिख के दूसरों के सामने पढ़ना है, तो डेफिनेटली बच्चे ज़्यादा अच्छा लिखते हैं, बेहतरीन लिखते हैं, सोचते हैं, आप वो अच्छे वर्ड्स चूज़ करते हैं, अच्छे सेंटेंसेस चूज़ करते हैं। ऑडियंस और परफॉर्मेंस दोनों चीज़ें बच्चों पे बहुत ही पॉजिटिव और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का इफेक्ट डालती हैं। सो, अब टीचर्स हेल्प आउट कर सकते हैं बच्चों को कि कैसे उन सीन्स को आ, जो आप परफॉर्म कर रहे थे माइम में जिसमें कोई वर्ड्स नहीं थे, एक्सप्रेशन थे, उन्हें कैसे वर्ड्स में कन्वे किया जाए। एडिशनल आप सपोर्ट दे सकते हैं सेशन के दरमियान, आ, उनको डिस्कशन कर सकते हैं, उनकी फॉर्मेट बता सकते हैं कि राइटिंग का फॉर्मेट क्या होना चाहिए। और बच्चे जो हैं आपकी एडवाइस के बाद और स्टूडेंट के रिव्यू के बाद अपने काम को डेफिनेटली इम्प्रूव कर सकते हैं और इम्प्रूव करके फिर उसको दोबारा डिस्प्ले कर सकते हैं।